हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम पढ़ने वाले हैं ACCOUNTING EQUATION। बेटा मैं बता दूं क्लास, ये जो ACCOUNTING EQUATION चैप्टर है इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्यों? क्योंकि इस चैप्टर के अंदर आप पूरा का पूरा अकाउंट्स का बेसिक फंडा समझते हो कि अकाउंट्स में होता क्या है क्लास, डबल एंट्री क्या है। तो इस चैप्टर को बहुत ध्यान से समझना, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, ठीक है। तो आज हम ACCOUNTING EQUATION का बेसिक पढ़ेंगे, इसके अंदर सारे के सारे रूल रेगुलेशंस को पढ़ेंगे और आगे आने वाले दो क्लासेस के अंदर हम ACCOUNTING EQUATION को पूरी तरीके से फिनिश कर देंगे। तो ध्यान समझना आज की क्लास, वीडियो एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक कर देना क्लास, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, अपने सारे दोस्तों में शेयर कर देना, आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। अगर आपको अच्छा लगे तो ही अपने दोस्तों को आप सजेस्ट करना कि आप यहाँ पे वीडियो देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं ACCOUNTING EQUATION में। देखो ACCOUNTING EQUATION बेसिकली क्या होता है, एक इक्वेशन है, एक इक्वेशन जैसा लीनियर इक्वेशन आप पढ़ते थे ना पहले छोटी क्लासेस में, वैसा ही जहां पे एसेट जो है आपकी जो टोटल एसेट है वो दो चीजों के सम के बराबर है, यानी कि जो एसेट्स है वो सम के बराबर है लायबिलिटी प्लस कैपिटल। यानी कि जो एसेट्स आपके पास है, मैं एसेट आपको समझा चुका हूं पहले, land, building, plant, machinery, computer, furniture, stock, data, cash, bank, ये सब एसेट है। तो आपकी जो एसेट है वो लायबिलिटीज प्लस कैपिटल, यानी कि लायबिलिटी और कैपिटल को जोड़ देंगे तो क्लास आपके पास आपका एसेट आ जाएगा। अब बिजनेस के अंदर कोई भी ट्रांजैक्शन हो रहा हो, ध्यान समझना, बिजनेस के अंदर कोई भी ट्रांजैक्शन हो रहा हो, बिजनेस के अंदर कुछ भी हो रहा हो, वो इस ACCOUNTING EQUATION को तोड़ नहीं सकता। ACCOUNTING EQUATION हर जगह वैलिड रहेगा, मतलब बिजनेस के अंदर कुछ भी होगा तो असेट में, लायबिलिटी में या कैपिटल, इन तीनों में से किसी न किसी एक, दो या तीनों को इंपैक्ट करेगा। ध्यान समझना, बिजनेस के अंदर चाहे कोई भी ट्रांजैक्शन हो जिसकी एक मनी वैल्यू हो, तो वो असेट, लायबिलिटी, कैपिटल, इन तीनों में से किसी एक को, दो को या तीनों को अफेक्ट करेगा। लेकिन उसके बाद भी ACCOUNTING EQUATION हमेशा मैच होगी, हर ट्रांजैक्शन के बाद मैच होगी, शुरू से लेके एंड तक हर एक ट्रांजैक्शन के बाद आपका ACCOUNTING EQUATION मैच करेगा। यानी कि आप कभी भी देख लेना, आपका जो एसेट है वो लायबिलिटी प्लस कैपिटल के बराबर है, आपका जो असेट है वो लायबिलिटी प्लस कैपिटल के बराबर हमेशा रहेगा। तो आज हम इसी इक्वालिटी को प्रूव करेंगे, लेकिन आज की क्लास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका दिमाग खुलेगा इसके अंदर अकाउंटिंग किस तरीके से की जाती है और बहुत सारी अदर इंफॉर्मेशन हैं जो आपको आज इस चैप्टर में सीखने को मिलेगा। तो ध्यान से समझना क्लास, मैं आपको बहुत सारी चीजें पूछूंगा आज की क्लास में और आप अपना दिमाग लगाओगे और कॉमेंट करके मुझे बताओगे। जितना ज्यादा आप इंगेज रहोगे, जितना ज्यादा आप सही से आंसर दोगे, उतने ही क्लास चांसेस है कि आप चैप्टर को बहुत अच्छे से सीख जाओगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो आ, आज मैं आपको कुछ चीजें पूछूंगा और आप मुझे एक करके सारी चीजें बताओगे। वैसे आपको ACCOUNTING EQUATION पर चल गया, असेट किसके सम के बराबर है, लायबिलिटीज प्लस कैपिटल। और मैं आपको बता चुका हूं क्लास कि जो कैपिटल होता है ना, ये भी इंटरनल लायबिलिटी है, मतलब ये पैसा मालिक का है तो इंटरनल लायबिलिटी है बिजनेस के लिए, और ये पैसा लायबिलिटीज बाहर वालों का है तो ये एक्सटर्नल लायबिलिटी है बिजनेस के लिए। मतलब आपका जो टोटल असेट है वो टोटल लायबिलिटी के बराबर है। तो आज, आज की क्लास के बाद हम लोग इस चैप्टर के अंदर बैलेंस शीट भी बनाएंगे और मैं सिखाऊंगा बैलेंस शीट क्या होता है और बना के दिखाऊंगा। तो बैलेंस शीट की इक्वालिटी आपका असेट साइड जो है वो लायबिलिटी साइड के बराबर होता है, ये चीज भी आपको प्रूफ हो जाएगी, ठीक है। तो आपको क्लास ये तो पता चल गया कि जो असेट है वो किसके सम के बराबर है, लायबिलिटीज प्लस कैपिटल। जो असेट है वो लायबिलिटी प्लस कैपिटल के बराबर है। तो अब मैं आपको बहुत सारी चीजें पूछूँगा और आप मुझे एक करके आंसर दोगे और हर चीज को आप कॉपी में अच्छे से नोट जरूर कर लेना, ठीक है। सबसे पहला, सबसे पहला इंट्रोड्यूस कैपिटल। आप मुझे बताओ, अगर बिजनेस के अंदर पैसा आएगा, ध्यान समझना, अगर बिजनेस में पैसा आएगा, सिर्फ आपको इंपैक्ट बताना है कि इस ट्रांजैक्शन का क्या इंपैक्ट होने वाला है। तो अगर बिजनेस के अंदर पैसा आएगा तो बिजनेस में क्या-क्या चेंज आएगा। सबसे पहले मुझे बताओ क्लास, अगर बिजनेस में पैसा आएगा तो कैश आपका बढ़ेगा। अगर बिजनेस के अंदर पैसा आएगा तो कैश आपका बढ़ेगा बिजनेस के अंदर, और साथ-साथ आपकी कैपिटल भी प्लस हो जाएगी। जिस दिन क्लास आप ये सारी चीजें अपने आप समझने लगे और आपके दिमाग में ये चीज एक्सेप्ट हो गई, आप अंडरस्टैंड कर गए हाँ ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, तो ध्यान से समझना क्लास आपका बहुत अच्छा जाने वाला चैप्टर। और ये चैप्टर स्ट्रांग हो गया तो जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस जो मैं आगे कराऊँगा ना, वहाँ पे आपको कोई समस्या नहीं आने वाली, ठीक है। तो इंट्रोड्यूस कैपिटल, अगर हम बिजनेस में पैसा लगाते हैं, इंट्रोड्यूस कैपिटल, बिजनेस में पैसा लगाएँगे तो कैश बढ़ेगा हमारा, बिजनेस में पैसा आएगा, और कैश बढ़ने के साथ साथ कैपिटल यानी कि जो इंटरनल लायबिलिटी है बिजनेस की वो भी बढ़ जाएगी। मान लो मैं बिजनेस हूँ, आप ओनर हो, आपने मुझे एक लाख रुपए दिया तो एक लाख रुपए आ गया साथ में, साथ में मेरे जो मेरी लायबिलिटी है आपकी टुवर्ड्स वो बढ़ गई कि यार ठीक है यार ओनर ने एक लाख रुपए दिया है तो हमें इसे पैसा लौटाना है बिजनेस करके, तो यानी कि जो मेरी लायबिलिटी है वो भी बन गई एक लाख रुपए, और कैश, कैश भी जो है वो भी मेरे पास आ गया एक लाख रुपए, तो कैश में प्लस और कैपिटल में प्लस, ठीक है। तो इंट्रोड्यूस कैपिटल जो होता है कैश में प्लस होता है, कैपिटल में प्लस होता है। अच्छा एक बात और, अगर सर ओनर जो है वो कैश में नहीं ला रहा, चेक में पैसे ला रहा है तो क्या होगा? अगर ओनर कैश में नहीं और चेक में पैसे लेके आ रहा है तो सर कैश की जगह हम बैंक में प्लस कर देंगे, बस इतना ही डिफरेंस है, इतना ही डिफरेंस है, इससे ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। कैश या कैपिटल, यानी कि कैश में आ जाएगा या कैपिटल, यानी, अ, कैश में या चेक में, जो भी है। अगर कैश लेके आ रहा है ओनर तो कैश में प्लस, चेक लेके आ रहा है तो बैंक में प्लस, और कैपिटल लेके आ रहा है तो कैपिटल प्लस। अच्छा सर, अगर ओनर बिजनेस में कैश भी लेके आए और चेक भी लेके आए या कुछ असेट लिया है, मान लो कोई, अ, सिलाई मशीन का काम चल रहा है तो वो घर से एक सिलाई मशीन ले आया या किसी एसेट को ले आता है, तो आप क्या करोगे? तो बेटा एसेट में प्लस कर देना, किसे प्लस कर दोगे? एसेट में। कुल मिलाकर सिंपल सी बात ये समझाना चाह रहा हूँ, बिजनेस में वो जो भी ला रहा है वो प्लस होगा। अगर मैं बिजनेस को शुरू करना चाहता हूँ तो मैं कैश से भी शुरू कर सकता हूँ और, अ, चेक से भी पैसा ला सकता हूँ, बैंक अकाउंट के थ्रू पैसा लेके आ सकता हूँ, या फिर क्या कर सकता हूँ मैं घर से फर्नीचर, बिल्डिंग मेरे घ-, मतलब कि फर्नीचर है या कोई असेट है, स्टॉक है, तो वो मैं घर से भी लगा सकता हूँ। तो कुल मिलाकर जो भी बिजनेस में आ रहा है वो सारी चीजें क्लास आप ले आओगे और कैपिटल में कर दोगे प्लस। सीधी सी बात है। अगर ये ला रहा है पांच लाख, ये ला रहा है पांच लाख, ये रहा है तीन लाख, तो क्लास टोटल कैपिटल कितने की हो जाएगी क्लास? पांच पांच दस प्लस तीन, तेरह लाख। तो कभी भी ओनर बिजनेस में पैसा लगाता है तो कैश में प्लस होगा और कैपिटल प्लस होगा। आई होप क्लास ये अच्छे से आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट सेकंड, सेकंड चेक करते हैं, फटाफट चेक करो। ड्राइंग्स, सेकंड जो है इसमें ड्राइंग्स। अगर आप ये सारी चीजों को अच्छे से सीख गए ना फिर कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ड्राइंग होती क्या है?
वो अमाउंट जो ओनर ने प्राइवेट यूज के लिए बिजनेस से निकाल लिया है, पर्सनल यूज के लिए, प्राइवेट यूज के लिए अगर आप बिजनेस से कोई पैसा निकाल लेते हो तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, ड्राइंग्स कहते हैं। तो ड्राइंग्स क्या करेंगे बताओ क्लास। देखो ड्राइंग, बिजनेस से आपने पैसा निकाल लिया, बिजनेस से पैसा निकाल लिया, चेक से निकाला तो बैंक से माइनस, कैश से, देखो कैश मतलब रोकड़ा नगद के लिए और बैंक मतलब चेक के लिए, बस इतना ध्यान रखना। तो अगर बिजनेस से पैसा निकालते हैं तो कैश से माइनस और कैपिटल से भी माइनस। देखो इन सब चीजों को रटना नहीं है आपने, इन्हें समझना है। ये चीजें आपके दिमाग में एक्सेप्ट करनी चाहिए। हाँ सर ऐसा होता है, हाँ आप, आप कह रहे हो बिल्कुल हम मान गए, ऐसा ही होता है और ऐसा होना भी चाहिए, तब जाके क्लास अच्छे से आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होगा। समझ रहे हो बात को? तो ड्राइंग में क्या होता है, कैश से माइनस, कैपिटल से माइनस, और कैपिटल लगाते हैं तो कैश में प्लस और कैपिटल में प्लस। वीडियो को लाइक कर देना क्लास अगर आपको अच्छे से समझ आ रहा है तो। ऐसी धीरे धीरे करके क्लास काफी पॉइंट्स आज हम पढ़ेंगे और खत्म करेंगे क्लास इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को, देन अगली क्लास में हम लोग सीधे सीधे क्वेश्चन बनाना स्टार्ट कर देंगे। ओके, तो ड्राइंग हो गया हमारा। ड्राइंग के बाद तीसरा पॉइंट लो क्लास, तीसरा पॉइंट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तीसरा पॉइंट जो बहुत ज्यादा जगह यूज होगा आपका और बिजनेस में तो ये तो, ये तो होता ही होता है, ठीक है। परचेजेस ऑफ गुड्स, ठीक है, आपने गुड्स खरीदा, क्या खरीदा? गुड्स। गुड्स मतलब क्या है? वो सामान जो बिजनेस में व्यापार करने के लिए रखा हुआ है, वो सामान जो बिजनेस में आपने रखा, क्यों? क्योंकि आप व्यापार करोगे, आप इसे बेचोगे, ठीक है। आ, मतलब कि स्टॉक फॉर ट्रेड, व्यापार करने के लिए आपने ये चीज खरीदी है, तो परचेज गुड्स। अगर आप सामान खरीदते हो, अगर आप सामान खरीद, ध्यान समझना, अगर आप सामान खरीदते हो तो क्या आएगा क्या जाएगा बोलो। तो सर दो बातें होंगी यहाँ पे, अगर आप सामान खरीदते हो तो दो बातें होंगी। सबसे पहला होगा कैश परचेज, कि आपने नगद खरीदा है, और दूसरा क्या हो सकता है, क्रेडिट परचेस, आपने उधार खरीदा है। भाई बातें दो होंगी ना, या तो आपने नगद खरीदा होगा या तो आपने उधार खरीदा होगा। अगर आपने नगद खरीदा है तो क्या होगा क्लास, इंपैक्ट बताओ। अगर आपने नगद खरीदा है, भाई मेरी बात सुनना, नगद खरीदो उधार खरीदो स्टॉक तो आएगा, नगद खरीदो चाहे उधार खरीदो स्टॉक तो आएगा ना आपके पास। आप नगद खरीदोगे तो भी स्टॉक आएगा आपके पास, आप उधार खरीदोगे तो भी स्टॉक आएगा आपके पास, ठीक है। और जाएगा क्या क्लास, अगर आप नगद खरीदते हो तो कैश जाएगा, क्या जाएगा? कैश। और अगर आप उधार खरीदते हो, उधार खरीदते हो तो क्लास क्या बन जाएगा, अगर आप किससे उधार खरीद रहे हो तो क्रेडिटर्स आपके बढ़ जाएंगे। यही बात आपको अच्छे से समझना है। आप सुनो, इमेजिन करो मैं सामान खरीद रहा हूं, स्टॉक आ गया, नगद खरीदा तो साथ में पैसा भी दे दिया मैंने, ठीक है, स्टॉक आ गया और कैश चला गया। अगर मैं उधार खरीदूंगा, अगर मैं उधार खरीदूंगा तो क्या होगा, तो भी मेरे पास स्टॉक आएगा, लेकिन स्टॉक आने के साथ मेरा उधार बन जाएगा, कर्ज, कर्जदार मेरे बढ़ जाएंगे। भाई क्रेडिटर किसे कहते हैं? जिन लोगों से आपने उधार सामान खरीदा है, दे आर क्रेडिटर। तो अगर मैं उधार खरीदूंगा तो मेरे क्रेडिटर्स बढ़ जाएंगे ना, मेरी लायबिलिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो ये परचेजेस का यार प्लीज ध्यान रखना, it's very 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 important. क्यों? क्योंकि बिजनेस में भी परचेज तो होगा ही होगा, सेल्स तो होगा ही होगा, तो ये चीजें रेगुलर नेचर में है, कई बार यूज होंगी। तो आपने क्लास इसका बहुत अच्छे से ध्यान रखना, कॉपी में साथ साथ नोट करते चलो। इतना बेस स्ट्रॉन्ग कर दूंगा ना आपका, कहीं भी जाओगे ना क्लास तो खुल के बोलोगे और लगेगा कि यार इस बंदे में है कुछ नॉलेज, एक्चुअली मैं पढ़ाई करके निकला है बंदा, ठीक है, सिर्फ रट्टा मार के नंबर लेके नहीं आया, फॉर्मेलिटी नहीं करी। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो परचेज ऑफ गुड्स अगर कैश में परचेस करते हैं कैश परचेस तो पैसा जाएगा, उधार खरीदेंगे तो क्रेडिटर्स बन जाएंगे, तुम्हारी लायबिलिटी बन जाएगी, पैसा जो है वो तुम्हारा नहीं जाएगा, ठीक है। अच्छा एक मुझे बात बताओ, अगर तुमने आज उधार खरीदा तो नियर फ्यूचर कभी तो पेमेंट करोगे? अगर तुमने आज उधार खरीदा है तो नियर फ्यूचर कभी तो पेमेंट करोगे ना क्लास, ठीक है। कौन सा पॉइंट था क्लास? फोर्थ पॉइंट था, एक बार देख लेते हैं कौन सा पॉइंट था। हाँ फोर्थ पॉइंट, ठीक है, fourth point, payment made to creditors, ठीक है, payment made to creditors, creditors को आप पे कर रहे हो, भैया तुमने उधार खरीदा है, ध्यान समझना, तुमने उधार खरीदा है तो भाई आज नहीं कल नहीं तीन महीने बाद तो पैसा दोगे ना, तो पेमेंट मेड टू क्रेडिटर, तो आप क्रेडिटर्स को पेमेंट दोगे तो क्या होगा बोलो? क्रेडिटर्स को पेमेंट दोगे, सर देखो किसी को पेमेंट देंगे तो कैश जाएगा, चेक से देंगे तो बैंक से माइनस हो जाएगा, वो सिंपल है। और साथ में आपके जो क्रेडिटर्स हैं वो कम हो जाएंगे, मतलब आपका पैसा भी चला जाएगा और साथ में जो क्रेडिटर्स है वो भी आपके कम हो जाएंगे। तो payment made to creditors cash से माइनस और क्रेडिटर्स से भी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब यहां पे मैं आपको एक छोटी सी चीज समझाने जा रहा हूं जो आप ध्यान समझना। अभी तक हमने हर चीज लायबिलिटी या असेट में चेंज देखा, बस दो चीजों का चेंज कैपिटल में आया था। दो चीजों का चेंज क्या क्या? जब बिजनेस में पैसा लगाया तो कैपिटल में चेंज आया, कैपिटल बढ़ गया, कैश बढ़ गया, और साथ में जब ड्राइंग किया तो कैश से माइनस हो गया और कैपिटल से माइनस हो गया। तो यानी कि ड्राइंग और कैपिटल, ड्राइंग और इंट्रोड्यूस कैपिटल, ये दोनों चीजें कैश, अ, मतलब कि, अ, कैपिटल को इंपैक्ट करता है। लेकिन इसके अलावा कभी भी कोई प्रॉफिट हो या नुकसान हो तो वो भी कैपिटल में जाएगा। ध्यान समझना भाई, प्रॉफिट मेरी कैपिटल को क्या करेगा बताओ, कम करेगा बढ़ाएगा? प्रॉफिट मेरी कैपिटल को बढ़ाएगा और लॉस मेरी कैपिटल कम करेगा। तो प्रॉफिट और लॉस जो है वो भी कहीं ना कहीं कैपिटल पे इंपैक्ट डालेगा। तो अब मेरी बात समझना, मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं नॉर्मली, ठीक है, आप मुझे बताना, ठीक है। परचेज, ध्यान समझना, ठीक है, सब लोग आंसर देना बेटा। अगर सब लोग आंसर दोगे ना प्लीज कमेंट में आंसर दिया करो यार, ताकि टू वे कम्युनिकेशन हो सके, ताकि कभी आप कुछ इमरजेंसी में डाउट पूछो तो मैं ले सकूं। तो प्लीज कमेंट जरूर करा करो। आप लोगों के नाम मुझे इसी तरीके से याद हो जाते हैं आप कमेंट करते हो तो रेगुलर बेसिस पे। Purchase goods of rupees fifty thousand, ठीक है, फ्रॉम सोहन, फ्रॉम सोहन। तो आप सबसे पहले मुझे बताओ कि ये नगद खरीदा है या उधार खरीदा है। Purchase goods of rupees fifty thousand from Sohan, Sohan से आपने पचास हजार रुपए का माल खरीदा है, तो सर ये नगद है या उधार है? बेटा ये उधार है। सर कहाँ लिखा है? मैं पूछता हूँ कहाँ नगद लिखा है, तो आप लोग कहाँ उधार लिखा है, तो लड़ाई नहीं होगी। बात यह है कि अगर purchase goods for rupees fifty thousand लिखा होता खाली तो मैं इसे नगद मानता। क्यों? क्योंकि उधार है ही नहीं, नाम तो लिखा नहीं किसी का। भाई उधार जिसको दोगे या जिससे उधार लोगे उसका नाम तो आएगा ना, बिना नाम के उधार हो सकता है कभी? तो यहाँ लिखा है परचेज गुड्स फ्रॉम सोहन, आपने सोहन से सामान खरीदा और नगद नहीं लिखा है, नगद नहीं लिखा है तो हम इसे उधार मानेंगे कि सोहन का नाम लिखा है मतलब उधार। अगर लिखा होता purchase goods of rupees fifty thousand from Sohan for cash तो मैं इसे नगद मानता, फॉर कैश लिखा है तो नगद, लेकिन इसमें फॉर कैश नहीं लिखा, उधार भी नहीं लिखा, लेकिन नाम लिखा है। तो सोहन क्या है हमारे लिए क्लास? क्रेडिटर है। क्रेडिटर वो है जिससे आपने माल उधार खरीदा है, ठीक है।
तो क्या होगा मुझे बताओ? अगर आप सोहन से पचास हजार का माल खरीदते हो तो क्या होगा सर? उधार खरीदेंगे तो क्रेडिटर बढ़ जाएगा पचास हजार से, समझना बात से, क्रेडिटर बढ़ जाएगा। और सामान अगर हम ले रहे हैं तो स्टॉक भी हमारा बढ़ जाएगा, और यही तो किया ना हमने थोड़ी देर पहले, स्टॉक पचास हजार का आ गया और साथ में हमारा सरदर्दी यानी क्रेडिटर यानी लायबिलिटी वो भी पचास हजार से बन गया। अब ध्यान समझना, तो बता रहा हूं क्लास, इसको नोट भी करते चलने जाना, च, च, मतलब नोट भी करते चले जाना। Payment made to Sohan 48,000 in full settlement. बेटा फुल सेटलमेंट का मतलब क्या होता है? फुल सेटलमेंट का मतलब क्या होता है? यानी कि अड़तालीस हजार रुपए आपने क्रेडिटर को पे कर दिया है, वो भी फुल सेटलमेंट में। बेटा फुल सेटलमेंट मतलब पूरी तरीके से हिसाब किताब निपटा दिया आपने। आपने बोला भाई देखो ये लो अड़तालीस हजार खत्म करो यार, अब कुछ नहीं, अब नहीं दूंगा मैं, बस ले लो खत्म करो। इसका मतलब उसने आपको डिस्काउंट दे दिया, डिस्काउंट अलाउ किया उसने, बट मैं अपनी बात करूंगा ना, उसकी बात क्यों करूंगा? तो मैंने डिस्काउंट रिसीव किया, मैंने डिस्काउंट लिया है। तो अगर पेमेंट मेड टू सोहन है, अगर मैं सोहन को पे कर रहा हूं 48,000 फुल सेटलमेंट में, इसका मतलब क्या है क्लास कि मैंने क्रेडिटर को 48,000 का सेटलमेंट पेमेंट कर दिया, 48,000 पेमेंट कर दिया, तो मुझे कितने का फायदा हुआ बताओ, कितने का फायदा हुआ मुझे? तो इस सिचुएशन में मुझे दो हजार रुपए का फायदा हुआ, दो हजार रुपए का फायदा। क्यों? पचास हजार के क्रेडिटर को मैंने क्लास सेटल किसमें कर दिया बताओ? पचास हजार के क्रेडिटर्स को मैंने सेटल किया अड़तालीस हजार रुपए में, तो मुझे दो हजार रुपए का फायदा होगा। ध्यान समझना मेरी बात, क्रेडिटर्स कितने से कम हो गया मुझे बताओ, यानी सोहन क्रेडिटर्स कितने से कम हो गया बताओ, क्रेडिटर्स कितने से कम हो गया? तो क्रेडिटर तो सर कम हो गया पूरा का पूरा पचास हजार से, ठीक है, लेकिन तुम्हारी जेब से पैसा कितना गया बताओ जरा, पैसा कितना गया? पैसा गया सिर्फ अड़तालीस हजार। तो आपका फायदा जो हुआ है वो आपकी कैपिटल में प्लस होगा और घाटा जो होता है वो कैपिटल से माइनस होता है। जो भी फायदा है ना क्लास वो तो कैपिटल में प्लस होगा और जो भी घाटा है वो कैपिटल से क्या होगा, माइनस होगा। फायदा कैपिटल में प्लस और घाटा जो है वो कैपिटल से क्या होता है, माइनस होता है। तो ये बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। ओके, बताओ कोई दिक्कत परेशानी क्लास, यहां तक कोई भी डाउट, कोई दिक्कत परेशानी बताओ। क्रेडिटर्स आपकी कम हो गए पचास हजार से, कैश भी आपका कम हो गया अड़तालीस हजार से और दो हजार का आपका फायदा हो गया। बताओ कोई दिक्कत परेशानी? तो इस तरीके से अगर आप क्रेडिटर्स को पे कर रहे हो फुल सेटलमेंट में, तो इसका मतलब क्लास ये चीज आपके लिए क्या है, फायदा है अगर आप उसको पेमेंट कम कर रहे हो तो, ठीक है। फोर्थ पॉइंट हो गया, चलो फिफ्थ पॉइंट अब देखते हैं। फिफ्थ पॉइंट इसी तरीके से क्लास एक एक करके सारे पॉइंट समझा दूंगा आपको, डोंट वरी, ठीक है। चलो चेक करो फिफ्थ पॉइंट, सेल्स। ध्यान समझना, सेल्स। तो जब भी मैं सेल्स बोलता हूं तो ये गुड्स के सेल्स की बात हो रही है, सामान बेचा जा रहा है। तो सेल्स दो तरीके का सेल्स हो सकता है, ठीक है। पहला कैश सेल्स, यानी आपने नगद सामान बेचा, और दूसरा क्या होता है, क्रेडिट सेल्स, कि आपने उधार सामान बेचा। या तो नगद बेचा या उधार बेचा। नगद बेचा तो कैश सेल्स, उधार बेचा तो क्रेडिट सेल्स, ठीक है। तो अगर मैं नगद सामान बेचता हूं, मैं किसी को भी क्लास नगद सामान बेच, बेचूंगा तो क्या होगा, नगद सामान बेचूंगा तो क्या होगा? सबसे पहली बात सर देखो, आप सामान को नगद बेचो चाहे उधार बेचो, आप नगद बेचो चाहे उधार बेचो, स्टॉक कम हो जाएगा। आप नगद बेचते हो चाहे उधार बेचते हो, स्टॉक आपका कम हो जाएगा। आप नगद बेचो चाहे उधार बेचो, स्टॉक कम। लेकिन अगर आप नगद बेचोगे तो साथ में तुम्हारे पास क्या आएगा? रोकड़ा, यानी कि पैसा। नगद बेचोगे तो पैसा आएगा। लेकिन अगर उधार बेचोगे अगर आप तो देखो, नगद बेचो चाहे उधार बेचो, स्टॉक तो आपका जाएगा ही। भैया सामान बेच रहे हैं, स्टॉक हमारा कम हो जाएगा। लेकिन अगर मैं उधार बेचूंगा तो मेरे डेटर्स बन जाएंगे। तो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन जो आपको होगी ना, वो यहीं पे होगी, क्रेडिटर में और डेटर में। उधार खरीदेंगे तो क्रेडिटर बढ़ेगा, कर्जदार बढ़ेंगे, करंट लायबिलिटी बढ़ेगी। उधार बेचेंगे तो डेटर बढ़ेगा, करंट असेट बढ़ेगा, आपकी प्रॉपर्टी है डेटर्स, ठीक है, आपको उनसे पैसा कलेक्ट करना है तो डेटर्स आपके बढ़ जाएंगे। तो ये आपको सेल्स में बात अच्छे से ध्यान रखनी है। नगद बेच रहे हो आप, उधार बेच रहे हो, तो ये पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। I hope आप इनको समझ रहे हो अच्छे से। वीडियो को लाइक जरूर कर देना क्लास अगर आपको समझ आ रहा है अच्छे से, अपने सारे दोस्तों को शेयर जरूर कर देना क्लास में, जो भी आपके साथ के बच्चे हैं आप उन सबको शेयर कर सकते हो, ठीक है। चलो ये चीजें क्लियर हो गई, सेल्स तो हम लोगों का अच्छे से क्लियर हो गया। अच्छा सुन, मेरी बात सुनो, तो आपने उधार किसी को बेचा है, है ना, आपने किसी को उधार बेचा है, तो भैया कल को पैसा तो लोगे ना उनसे, आज नहीं तो कल आप पैसा कलेक्ट करोगे उनसे। कैश रिसीव्ड, कैश रिसीव्ड कौन सा पॉइंट था क्लास? पॉइंट लिखने में ना बड़ा कंफ्यूजन है, पॉइंट फिर भूल जाते हैं, ठीक है। ये पॉइंट था सिक्स पॉइंट, ठीक है, point number six, cash received from debtors. भैया आपने उधार बेचा था और आज आप उनसे पैसा रिसीव कर रहे हो, कैश रिसीव फ्रॉम डेटर्स। तो डेटर से अगर आपको पैसा मिलेगा, तो सीधी सी बात है, पैसा मिलेगा तो कैश में प्लस, पैसा मिलेगा तो कैश में प्लस। डेटर से पैसा मिलेगा तो भैया डेटर्स कम हो गए ना, अब तो आप उनसे पैसे नहीं लोगे ना। भैया मान लो कि मुझे आपसे एक लाख रुपए लेने थे, आपने मुझे एक लाख रुपए दे दिया, तो आपका नाम मैं हटा दूंगा अकाउंट से, ठीक है, अब इनसे नहीं लेना, और पैसा मेरे पास आ गया। चेक से दोगे तो बैंक बैलेंस मेरे, मेरा बढ़ जाएगा, यही डिफरेंस है, ओके। तो I hope आपको cash receive from debtors clear हो गया। तो ये एक एक करके सारे पॉइंट्स को खुद लिख के अंदर का एरो बना के कहां प्लस कहां माइनस होगा ये पता करना ही ACCOUNTING EQUATION है। और मैं दिखाऊंगा अगली क्लास में आपको सवाल बना के, क्वेश्चन बना के कि ACCOUNTING EQUATION हर स्टेटमेंट में, हर जगह क्लास, चाहे कोई भी ट्रांजेक्शन कर लो बिजनेस में, ACCOUNTING EQUATION हमेशा मैच करेगा, वो कभी अलग नहीं होगा, वो हमेशा मैच करेगा, ठीक है। चलो सेवंथ पॉइंट देखते हैं क्लास, यहाँ पे सेवंथ पॉइंट बैड डेट्स, ठीक है, बैड डेट्स बहुत ध्यान समझना क्लास। बैड डेट्स क्या होता है? Bad debts amount irrecoverable from debtors, debtor से पैसा नहीं आ सकता, वो लेके भाग गया। आपने किसी को उधार दिया, वो लेके भाग गया, तो भी पैसा डूब गया, घाटा हो गया, नुकसान हो गया, है ना, ध्यान समझना, नुकसान हो गया। तो आप मुझे बताओ क्या बढ़ेगा क्या घटेगा। मैं आपको एक बात बोल रहा हूं, कॉपी में लिखो फटाफट, जल्दी से लिखो कहीं भी।
फायदा और घाटा जब भी होगा कैपिटल में फायदा प्लस होगा, कैपिटल में घाटा माइनस होगा। फायदा कैपिटल में प्लस, घाटा कैपिटल से माइनस, ध्यान रखना, ये बात कहीं मत भूलना। तो भैया पैसा लेके भाग गया तो ये पैसा डूब गया, तो मेरी पूंजी कम हो जाएगी, मेरी कैपिटल कम हो जाएगी, अगला बंदा पैसे लेके भाग गया तो, है ना। लेकिन बैड डेट्स अगर हो गए तो डेटर्स कम हो जाएंगे, आपके डेटर्स जो हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। बेटा मेरी बात समझना, अगर आप, अगर आप डेटर से पैसा ले लेते हो, मैंने आपको उधार दिया, आपसे पैसा ले लिया, डेटर कम हो गए, और अगर आप भाग गए पैसे लेके तो भी तो मुझे आपका नाम बढ़ाना पड़ेगा ना, क्या चलो इससे बंदे से नहीं मिलेगा, खत्म करो, इस बंदे से कोई पैसा नहीं मिलने वाला है, तो भी डेटर आपके क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो आप बात को समझना, बैड डेट्स डेटर को भी कम करेगा और आपका नुकसान हो गया तो ये कैपिटल को भी क्या कर देगा, माइनस कर देगा। तो आप ये बैड डेट्स वाला पॉइंट अच्छे से ध्यान रखना, सेवन पॉइंट, ठीक है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन पूछूं, आप मुझे बताओगे सब लोग ध्यान से, चलो एक क्वेश्चन पूछता हूं, बताओ, ठीक है। सोल्ड गुड्स टू सोहन, चलो इस बार किसी और को बेचते हैं। Sold goods to Sanju, Sanju को बेच दिया पचास हजार का सामान, तो बोलो नगद है उधार है, पहले ये बताओ नगद है उधार है। सर संजू का आपने बेचा है तो संजू डेटर्स है, संजू क्या है, डेटर्स है, तो क्या होगा, आपने सामान बेचा, स्टॉक चला गया और संजू को आपने बेचा तो संजू डेटर्स बन गया, संजू आपका डेटर है और स्टॉक कितने का चला गया आपसे, पचास हजार, पचास हजार का माल चला गया और संजू जो है वो डेटर से वो क्या हो गया, प्लस हो गया। अब अगर आपने संजू को माल बेचा है तो कल को संजू से पैसा भी तो लोगे ना, पैसा भी लोगे, तो आपने क्या किया, पैसा जो लिया है संजू से, आपने संजू से जो पैसा लिया है, लिखो receive forty eight thousand in full settlement, in full settlement, ठीक है। आपने संजू से अड़तालीस हजार रुपए ले लिया फुल सेटलमेंट में, कि आप पचास छोड़ो, आप हमें अड़तालीस ही दे दो, तो आपने फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज जो है वो संजू से रिसीव कर लिया है फुल सेटलमेंट में, पूरा का पूरा सेटल करके आपने अड़तालीस हजार संजू से रिसीव कर लिया। तो जो संजू से आपने अड़तालीस हजार रुपए रिसीव किया है तो क्या होगा मुझे बताओ। संजू पहले था कितना, संजू था पचास हजार, तो संजू तो पूरा पचास हजार माइनस हो जाएगा। संजू से भैया आप कुछ लेना नहीं है, संजू ने बोला यार अड़तालीस हजार रुपए ले लो, खत्म करो किस्सा। तो मतलब इस सिचुएशन में हमने संजू को डिस्काउंट दे दिया है ना, डिस्काउंट अलाउ किया है, तो डिस्काउंट वाला घाटा है ना भैया, आप पचास की जगह उससे अड़तालीस हजार रुपए ले रहे हो तो ये तो घाटा है ना, आपका नुकसान हो गया। तो कैपिटल से कितना माइनस कर दोगे, दो हजार। और बताओ क्लास कैश कितना जाएगा, अड़तालीस या पचास, बताओ फटाफट, कैश कितना माइनस करूं, अड़तालीस करूं या पचास माइनस करूं, तो कैश से माइनस करेंगे फोर्टी एट थाउजेंड, यानी कैश अड़तालीस हजार से कम हो जाएगा, कैपिटल दो हजार से कम हो जाएगा और संजू जो है, सॉरी कैश माइनस क्यों होगा, प्लस होगा ना, आप तो पैसा ले रहे हो ना, सॉरी आप पैसा ले रहे हो, 50 की जगह 48 ले रहे हो, तो कैश में 48,000 प्लस होगा। संजू यानी डेटर, डेटर कम हो गया 50,000 से, पूरा का पूरा डेटर खत्म हो गया और आपको नुकसान हो गया क्योंकि आपको मिला सिर्फ 48 और आपका डेटर जो माइनस हो गया वो माइनस हो गया 50, तो आपको क्लास इस सिचुएशन में कैपिटल जो है वो 2000 रुपए का माइनस हो गया। ओके, तो ये आपको क्लास पूरा का पूरा ध्यान रखना था। आई होप आप लोगों ने जरूर बना लिया होगा इस पॉइंट को। तो इस तरीके से क्लास ये सेवेंथ पॉइंट भी हम लोगों का हो गया। चलो अब आते हैं नेक्स्ट सेवेंथ के बाद एट्थ पॉइंट पे। लिखो क्लास एट्थ पॉइंट पे, ये सब अच्छे से लिखते चले जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, really very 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 important. Sale हो गया। अच्छा सुनो, जरूरी है कि सामान खरीदा जाए, सामान बेचा जाए, क्या पता मशीन खरीद लें हम लोग, ऐसा भी तो हो सकता है ना, purchase of fix asset, machine ही नहीं, मशीन ही नहीं, कोई भी fix asset, land, building, machine, computer, furniture, कोई भी फिक्स असेट खरीदते हो आप, कोई भी। अब फिक्स असेट क्या है मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। तो क्या होगा, अगर आप फिक्स असेट खरीदोगे तो फिक्स असेट प्लस होगा, पैसा दे रहे हो तो कैश क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और अगर आप फिक्स असेट को बेचोगे तो, अगर आप फिक्स असेट को बेचोगे तो क्या होगा, sale of fix asset, sale of fix asset, आपने फिक्स असेट को बेचा तो फिक्स असेट को अगर आप बेचोगे तो क्या होगा बताओ, फिक्स असेट को बेचोगे तो फिक्स असेट माइनस हो जाएगा और कैश क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। भाई सीधी सी बात है, आप खुद दिमाग लगाओ, मेरे पास एक कंप्यूटर है, मैं इसे बेच रहा हूं तो कंप्यूटर चला गया, फिक्स असेट चला गया और बदले में क्या आ गया, वो पैसे देगा तो पैसा आ गया, उधार देगा तो डेटर बन जाएंगे। आप डेटर लिख सकते हो, अगर, अगर वो आपको क्लास कहते हैं पैसा बाद में दे देंगे तो आप डेटर लिख सकते हो, ठीक है। फिक्स असेट और ये कैश। वैसे आमतौर पे सारी चीजें जो है आप सप्लायर लिख सकते हो, डेटर लिख सकते हो, बट आपको मिलेगा तो नगद ही मिलेगा, सबसे उधार नहीं होते आमतौर पे, क्योंकि ये सब पूरा ये रेगुलर नेचर का काम नहीं है ना, ये इरेगुलर नेचर काम है। फिक्स असेट हमारा रोज का काम नहीं होता कि रोज हम बेच रहे हैं इसको, कभी कभी इंसिडेंटल है। तो कुल मिलाकर जो बेचेंगे वो जाएगा और बदले में जो मिल रहा है वो आएगा, सिंपल सी बात है। लेकिन एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा और आप मुझे बताओगे इस सबका आंसर। देखो प्रॉफिट लॉस वाले जितने भी ना वो मैं क्वेश्चन से कवर कर रहा हूं, तो प्लीज लिखना मत भूलना, ठीक है। Sale of fix asset, sale of fix asset costing 50,000, costing 50,000 for 47,000। 50,000 की एक फिक्स असेट को 47,000 में बेच दिया, घाटा हुआ या फायदा हुआ ये बता दो आप। 50,000 की फिक्स असेट को 47,000 में बेच दिया, घाटा या फायदा बताओ क्लास। सबसे पहली बात, फिक्स असेट जो है वो चला जाएगा 50,000 से, बेचा कितने में? सैतालीस। तो ये आपको जो पैसा मिलेगा वो मिलेगा सैतालीस हजार। जो पैसा मिलेगा वो कितना मिलेगा? सैतालीस हजार। और क्योंकि आपने फायदे में बेचा है घाटे में बेचे, बताओ फायदे में बेचा घाटे में? सर पचास हजार की चीज को सैतालीस में बेचा तो घाटा हो गया ना। तो घाटा बेटा क्या होता है? कैपिटल से माइनस। कितने रुपए नुकसान हो गया? तीन हजार। तो कैपिटल से आप क्या करोगे? तीन हजार रुपए को माइनस कर दोगे। सिंपल सी बात है। आई होप आपको समझ आ रहा होगा कि आप पचास हजार की फिक्स असेट बेच रहे हो, फिक्स असेट गायब, पचास हजार से कम हो गया, कैश आ गया सैंतालीस हजार, और कैपिटल में आपका जो घाटा रिकॉर्ड हुआ, नुकसान रिकॉर्ड हुआ, वो हुआ है आपका थ्री थाउजेंड का। तो इस तरीके से आपको ACCOUNTING EQUATION में हर ट्रांजेक्शन का आपको इंपैक्ट दिखाना होता है, ठीक है। चलो अब इसके अलावा और भी बहुत सारी छोटी मोटी चीजें होती रहती हैं, लेकिन मैं आपको अब जो सिखा रहा हूं ना, it's very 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 important, तो ध्यान से और अच्छे से प्लीज समझ लेना आप लोग, ठीक है। कोई भी एक्सपेंसेस, एट्थ पॉइंट है, कोई भी एक्सपेंसेस, अच्छा नाइन्थ हो गया था, टेंथ, टेंथ लिखो, आज इलेवन पॉइंट ही कवर करेंगे, इलेवन पॉइंट, तो ये टेन कर लेते हैं पहले। कोई भी एक्सपेंसेस है, कोई भी खर्चा, कोई भी एक्सपेंसेस मान लो कोई भी खर्चा हो जाए, एक्सपेंसेस कौन कौन से होते हैं? बहुत सारे होते हैं, क्लास में लिख देता हूं कुछ। रेंट हो गया, सैलरी हो गया, इंश्योरेंस हो गया, ठीक है, वेजेस हो गया, ट्रैवलिंग एक्सपेंस हो गया, टेलीफोन बिल हो गया, बहुत सारे खर्चे हैं भाई, लिखूंगा तो पूरा भर जाएगा पेज। ये कोई भी खर्चा हो, कोई भी खर्चा, एनी एक्सपेंसेस, कोई भी खर्चा होगा तो भैया खर्चा होगा तो पैसा जाएगा, सिंपल सी बात है, खर्चा होगा तो पैसा जाएगा, कैश से माइनस। और कैश के साथ साथ भैया आपकी कैपिटल भी कम हो गई, आपकी पूंजी भी जो है वो कम हो गई। क्लियर है क्लास यहां तक? कोई भी एक्सपेंस हो, कोई भी एक्सपेंस कैश से माइनस हो जाएगा और कैपिटल से क्या हो जाएगा? माइनस। कोई भी एक्सपेंस कैश से माइनस हो जाएगा और कैपिटल से क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। ध्यान रखना, कोई भी रेंट हो, सैलरी हो, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो, कोई भी एक्सपेंस हो, आपका कैश चला गया और साथ में आपका कैपिटल भी क्या हो गया? माइनस हो गया। Prepaid expense, outstanding expense, accrued income, advance income, interest on capital, interest on drawing, ये छह चीज रह गई बस। ये छह चीज आपको क्लास अगली क्लास में करा दूंगा, ठीक है। और बस आपको इतना पहले अच्छे से लर्न कर लेना, ये चैप्टर आपका स्ट्रांग हो गया ना, मजा आ जाएगा भाई, आगे के सारे चैप्टर्स आसानी से चलेंगे। मतलब इसका वेटेज भले ही कुछ भी सही, लेकिन आगे के चैप्टर्स अगर आपको बहुत अच्छे से करने हैं ना, तो ACCOUNTING EQUATION इस तरीके से पढ़ोगे ना तो बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा आपको। इलेवन पॉइंट, इनकम्स, कोई भी income, rent receive, interest receive class, कोई भी आपको इनकम मिलता है, कोई भी इनकम अगर आपको मिल रहा है, या गेन आपको कोई भी हो गया क्लास, कोई भी इनकम आपको मिल रहा है, तो अगर आपको इनकम मिलता है तो सीधी सी बात है, इनकम मिलेगा तो कैश में क्या हो जाएगा? प्लस, और साथ में कैपिटल में भी क्या हो जाएगा, प्लस। तो एक्सपेंस इनकम दोनों उल्टा उल्टा है, तो ध्यान रखना एक्सपेंस कैश से माइनस होता है, कैपिटल से माइनस होता है, और इनकम जो है वो कैश में प्लस होगा और कैपिटल में प्लस होगा। तो ये ACCOUNTING EQUATION की क्लास बहुत सारी ट्रांजैक्शंस हैं जिनका आपको क्लास इंपैक्ट दिखाना है कि अगर ऐसा हुआ, अगर ऐसा हुआ आप तो क्या करोगे, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। चलो एक पॉइंट और लिख लेते हैं क्लास, मुझे याद आ गया तो लिख लो, बहुत कम पूछा जाता है बट आप लिख लो। लेकिन मैं आप सबसे पूछना चाहूंगा, पहले आप सब कॉमेंट करके जरा मुझे बताओ, देखते हैं कितनों को पता है, आप एक्चुअली कितनी नॉलेज है आपको। Bad debt recover, bad debts recover. सुनो मेरी बात, मैंने संजू को पैसे दिए, संजू लेकर भाग गया पैसे, लेकिन बाद में कुछ दिन बाद वो पैसे लेके आ जाता है। जो बैड डेट है, जो पैसा डूब गया, और वो पैसे लेके आता है, कहता है यार मैं तो वैसे मैं से भूल चुका था उसे, ठीक है यार उससे पैसा नहीं मिलेगा। दस साल पंद्रह साल बाद वो आता है, पैसे लेके मेरे पास आता है, कहता है यार पैसे ले लो यार, अपने पैसे ले लो, बैड डेट रिकवर। मैं उसका नाम मिटा चुका हूँ, नाम काट चुका हूँ, लेकिन फिर भी आ गया वो, तो बता खुशी होगी कि नहीं होगी? अगर एक लाख दिए थे उसमें से वो दस हजार लौटाने भी आया ना तो भी खुशी होगी, फायदा है ये, समझ रहे हो बात को। तो अगर वो बैड डेट का पैसा मिल जाता है, देखो सबसे पहले पैसा मिल गया, सबसे पहले पैसा मिल गया और साथ में ये फायदा है, तो फायदा कहाँ जाएगा, कैपिटल में प्लस। अब बच्चे कई बार बोलते हैं सर डेटर से पैसा मिला है तो डेटर से माइनस करो ना आप, डेटर से पैसा मिला है तो। बेटा एक बात बताओ, डेटर का नाम तो पहले ही मिटा चुके हो जो पैसा डूब गया था। बैड डेट में क्या किया था आपने, डेटर से माइनस कर दिया था ना, तो पैसा डूब चुका है वो, फिर आप क्या दिखाओगे? तो इसीलिए क्लास कैश में प्लस करते हो और कैपिटल में प्लस करते हो। डेटर का कोई नाम था ही नहीं पहले से। अगर नॉर्मल डेटर से पैसा मिलता तो कैश, कैश में प्लस और डेटर से माइनस, लेकिन नॉर्मल डेटर से पैसा नहीं मिला ना, तो जो पहले डूब चुका था पहले उससे पैसा मिला, बैड डेट रिकवर, जो पैसा डूब गया था वो मिल गया आपको, ठीक है। तो ये हो गया। अब मैं आप सबको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, प्लीज मेरी सबसे रिक्वेस्ट है यार, जो भी इस वीडियो को एंड तक देख रहे हो प्लीज इस क्वेश्चन को जरूर कमेंट में मेंशन करो हर कोई। ये मेरी आप सबसे निवेदन है, क्योंकि क्लास ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगली क्लास के लिए जो मैं आपको अब क्वेश्चन देने वाला हूं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बाकी सारे पॉइंट्स तो हम अगली क्लास के अंदर देखेंगे ही, बट इस क्वेश्चन को प्लीज अच्छे से आप बना लो। अच्छा एक सेकंड, ये क्या बारह पॉइंट ना, एक पॉइंट क्लास और लिख लो, नाराज मत होना, पॉइंट बढ़ा रहा हूं तो आपके फायदे के लिए ही लिखवा रहा हूं पॉइंट, ताकि अगली क्लास का बर्डन हमारा कम हो जाए, ठीक है। That is depreciation on fix asset, लिख लो। डेप्री, मैं चाहता हूं कोई भी ऐसा पॉइंट ना हो ना, कोई भी ऐसा पॉइंट ना हो जो कल को आ जाए और आपको लगे यार हमारे सर ने तो कराया नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। अरे सबसे पहले डेप्रीशिएशन होता क्या है, जब किसी भी फिक्स असेट को, चाहे वो लैंड हो, बिल्डिंग हो, प्लांट हो, मशीन हो, कंप्यूटर हो, फर्नीचर हो, जब कंटिन्यू यूज करते चले जाते हैं तो मशीन घिस जाती है, उसकी वैल्यू कम हो जाती है, उसकी एफिशिएंसी लूज हो जाती है, दैट इज कॉल्ड डेप्रीशिएशन। किसी भी asset, depreciation is the fall in the value of asset due to its use, wear and tear, passage of time, obsolescence, इसकी वजह से, यानी कि असेट को यूज करने से उसकी वैल्यू कम हो जाती है। मैंने एक लाख का मोबाइल फोन खरीदा, भैया एक साल बाद एक लाख का नहीं रहेगा। मैंने एक लाख का फर्नीचर खरीदा, एक साल बाद एक लाख का नहीं रहेगा। मैंने पच्चीस लाख की बिल्डिंग खरीदी, एक साल बाद बिल्डिंग पच्चीस लाख की नहीं रहेगी, उसकी वैल्यू कुछ ना कुछ कम हो जाएगी। लैंड की बढ़ती है, बिल्डिंग की कम होती है, ध्यान रखना। डेप्रिसिएशन में डिटेल में बात करेंगे ऐसा क्यों होता है। तो कोई भी फिक्स असेट की वैल्यू अगर कम हो गई, that is called depreciation. But depreciation is a non cash expense, आप सबको पता होना चाहिए, ध्यान रखना।
डेप्रिसिएशन क्या होता है? नॉन कैश एक्सपेंस, मतलब ये खर्चा है, खर्चा है, खर्चा है। सर आपने हिंट दे दिया, खर्चा है, खर्चा है तो क्या होगा? कैपिटल से माइनस। सिंपल सी बात है, खर्चा है तो कैपिटल से क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। लेकिन नॉन कैश है मतलब ऐसा खर्चा जिससे पैसा बाहर नहीं जा रहा। सर ऐसा कैसे? मैं समझाता हूं। मान लो कि मैंने एक कंप्यूटर खरीदा, कंप्यूटर खरीदा मैंने दस लाख का, ठीक है, या एक लाख का मान लें, दस लाख ज्यादा हो गया। कंप्यूटर मैंने एक लाख का खरीदा। मैंने पूछा भाई जो शॉपकीपर से या जो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले से, भाई कितने दिन चलेगा? उसने बोला भाई पांच साल चलेगा। तो मैंने बोला कि अगर एक लाख का कंप्यूटर पांच साल चलेगा तो एक लाख को पांच से डिवाइड देंगे तो हर साल का खर्चा मेरा बीस हजार का हो गया। मतलब हर साल कंप्यूटर की वैल्यू बीस बीस हजार से कम हो जाएगी। तो मैं क्या करता हूं, हर साल अपने प्रॉफिट में से बीस हजार रुपए निकाल के साइड में रख देता हूं, अपने दूसरी जगह साइड में रख दिया, निकाल के साइड में। फिर अगले साल बीस हजार रख दिया, अगले साल बीस हजार रख दिया, अगले साल बीस हजार और पांचवें साल फिर बीस हजार। तो पांच साल बाद मेरी जो कंप्यूटर है वो कबाड़ा हो गया, कंप्यूटर कबाड़ा हो गया, बेकार हो गया, उसे रद्दी में बिकेगा फिर वो। और यहाँ पे इकट्ठा कितना हो गया क्लास? एक लाख। तो मैं नए कंप्यूटर को तुरंत ही नया कंप्यूटर जो है वो मैं इंस्टॉल करा लूंगा, रिप्लेसमेंट करा लूंगा। तो यानी कि जो ये डेप्रिसिएशन है बहुत जरूरी है। ये किसी भी असेट को जो यूज होगा उसकी वैल्यू कम हो जाती है ना, उस अमाउंट को जोड़ के साइड में रख देते हैं ताकि इन नियर फ्यूचर जब भी जरूरत पड़े हम इस पैसे से कोई नया असेट आसानी से खरीद सके। That is called depreciation. तो डेप्रिसिएशन क्या है class? Cash non cash expense है, तो ये उसी असेट से माइनस हो जाएगा। भाई डेप्रिसिएशन क्या करता है? असेट की वैल्यू कम करता है। मेरी असेट एक लाख की थी, एक साल बाद अस्सी हो जाएगी, फिर एक साल बाद साठ की हो जाएगी, फिर एक साल बाद चालीस की, फिर एक साल बाद बीस की, फिर एक साल बाद जीरो, फिर नया मशीन आ जाएगा उन पैसों से जो हमने जोड़ लिया। तो ये बहुत अच्छी चीज है। आप कोई मोबाइल फोन खरीदते हो, आपने चालीस हजार का फोन खरीदा, भाई आपको पता है चार साल, चार, पांच साल बाद वो जीरो हो जाना है, तो हर साल थोड़ा थोड़ा पैसा बचा के चलो ताकि पांच साल बाद नया मोबाइल, मोबाइल फोन खरीदने के लिए आपको मशक्कत ना करनी पड़े, आपको बहुत मेहनत ना करनी पड़े, आपके पास ऑलरेडी पैसा इकट्ठा हो चुका हो। That is called fix asset पे लगता है डेप्रिसिएशन। आई होप कि यहां तक आपने अच्छे से कर लिया। अब आते हैं क्वेश्चन की बारी। तो फायदा घाटा कैपिटल में क्लास क्या होता है? प्लस माइनस। क्वेश्चन ये है कि sold goods of rupees thirty thousand, thirty thousand at a profit of, at a profit of rupees, oh sorry sorry profit of twenty percent. समझना बात को, तीस हजार का सामान है लेकिन इसे बीस परसेंट के फायदे में बेचा है, तो आप इसका बीस परसेंट निकाल लेना, जोड़ लेना, पता पड़ जाए कितने में बेचा है, ठीक है। Half on cash and half on credit, लेकिन आधा नगद और आधा उधार। तो आपको बताना है, आपको क्या क्या बताना है क्लास, आपको बताना है कैश में कितना प्लस माइनस होगा, कैपिटल में कितना प्लस माइनस होगा, डेटर्स में कितना प्लस माइनस होगा, स्टॉक में कितना प्लस माइनस होगा। ये चारों ऐसे लिख लिख के आप कमेंट करके बताओ। अगर एक्चुअली में आप रेस्पेक्ट करते हो मेरी, आप बिल्कुल पढ़ रहे हो अच्छे से, तो प्लीज यार ये बताओ ताकि हम इसका स्ट्रांग हो जाएगा किस किस का अच्छे से हो गया। अदरवाइज अगली क्लास में डिस्कस कर लूंगा, देन हम आगे अगली क्लास में क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करेंगे। प्लस ये outstanding expense, prepaid expense, accrued income, advance income का जो भी कॉन्सेप्ट है वो हम अगली क्लास में कर लेंगे। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक करोगे क्लास, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओगे, अपने सारे दोस्तों को वीडियो शेयर कर देना ताकि हम इसी तरीके से आगे बढ़ते रहें क्लास आप सबको साथ लेकर। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।